नमस्कार दोस्तों, आज एक बार फिर से एक नए टॉपिक के साथ। आज का हमारा टॉपिक रहेगा राजस्थान के दुर्ग तथा महल, उनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो देखिए कौन-कौन से क्वेश्चनों को शामिल किया गया है। देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है मित्रों आपका, बाडोली का मंदिर किस शैली में निर्मित है? नागर, पंचायतन, द्रविड़, प्रतिहार। ये चार ऑप्शन हैं। बाडोली का मंदिर किस शैली में निर्मित है? तो राइट आंसर देखिए मित्रों क्या होगा इसका। राइट आंसर होगा आपका नागर। बाडोली का मंदिर किस शैली में निर्मित है? नागर शैली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन है आपका, गढ़ बीठली दुर्ग स्थित है अलवर में, जयपुर में, उदयपुर में या अजमेर में? गढ़ बीठली दुर्ग, राइट आंसर आपका होगा अजमेर में। गढ़ बीठली दुर्ग कहाँ पर स्थित है? अजमेर में। तो ध्यान में रखें सभी क्वेश्चनों को। तीसरा क्वेश्चन है, गुरुद्वारा बुड्ढा जोहड़ किस जिले में स्थित है? बीकानेर, जयपुर, गंगानगर, अजमेर। गुरुद्वारा बुड्ढा जोहड़, राइट आंसर आपका होगा सी ऑप्शन, गंगानगर। तो गंगानगर में पड़ता है आपका ये गुरुद्वारा बुड्ढा जोहड़। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चार नंबर क्वेश्चन है आपका, जैसलमेर में 1505 ईस्वी में वहाँ के शासक लूणकरण के करण के समय अर्धशाखा हुआ क्योंकि इसमें जौहर हुआ, केसरिया नहीं हुआ, केसरिया हुआ, जौहर नहीं हुआ, न जौहर हुआ न केसरिया, जौहर हुआ व केसरिया दोनों दोनों हुए। तो राइट आंसर देखो इन ऑप्शनों में से कौन सा होगा। जौहर हुआ, केसरिया नहीं हुआ, केसरिया हुआ, जौहर नहीं हुआ, न जौहर हुआ न केसरिया, जौहर व केसरिया दोनों है। सोच लिया होगा कौन सा आंसर होगा इसका। तो देखते हैं, राइट आंसर होगा आपका बी ऑप्शन। जैसलमेर में 1505 ईस्वी में वहाँ के शासक लूणकरण के समय अर्धशाखा हुआ क्योंकि उसमें न तो केसरिया हुआ और न ही जौहर हुआ। राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो पांचवा, मीठे शाह की दरगाह किस किले में स्थित है? मेहरानगढ़, तारागढ़, गागरोनगढ़ या जयगढ़? मीठे शाह की दरगाह, राइट आंसर आपका होगा गागरोनगढ़। गागरोनगढ़ में मीठे शाह की दरगाह स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मयूर ध्वजगढ़ किस दुर्ग को कहा जाता है? मेहरानगढ़ जोधपुर को, सोनार के किले को, जालोर दुर्ग को या जयगढ़ जयपुर को? मयूर ध्वजगढ़ किस दुर्ग को कहा जाता है? तो देखिए इनमें से राइट क्या होगा। राइट आंसर होगा मित्रों इसका मेहरानगढ़ दुर्ग जोधपुर को क्या कहा जाता है? मयूर ध्वजगढ़ कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सातवां क्वेश्चन है आपका, सिवाना दुर्ग पर राव सातलदेव के शासनकाल में किस मुस्लिम शासक ने आक्रमण किया? अलाउद्दीन खिलजी ने, शेरशाह सूरी ने, सिकंदर लोदी ने या इब्राहिम लोदी ने? सिवाना दुर्ग पर राव सातलदेव के शासनकाल में किस मुस्लिम शासक ने आक्रमण किया था? तो राइट आंसर आपका होगा अलाउद्दीन खिलजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आठवां क्वेश्चन आपका, वह किला जिसकी आज़ादी व अस्मिता की रक्षा के लिए वहां के ठाकुरों ने गोला बारूद खत्म होने पर दुश्मनों पर चांदी के गोले दागे हैं। जालोर का किला, भरतपुर का किला, जैसलमेर का किला या चूरू का किला? वह किला जिसकी आज़ादी व अस्मिता की रक्षा के लिए वहां के ठाकुरों ने गोला बारूद खत्म होने पर दुश्मनों पर चांदी के गोले दागे हैं, तो कौन सा किला है वो? राइट आंसर आपका होगा डी ऑप्शन, चूरू का किला। तो ध्यान में रखें इसको, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो नौवा, जूनागढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? महाराजा करण सिंह ने, राव कल्याणमल ने, राव लूणकरण ने, महाराजा राय सिंह ने। जूनागढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? नीचे दिए गए ऑप्शन में से देखें राइट आंसर क्या होगा इसका। इसका जो सही उत्तर होगा मित्रों वो होगा आपका डी ऑप्शन, महाराजा राय सिंह। जूनागढ़ दुर्ग का निर्माण महाराजा राय सिंह ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सुवर्णगिरी दुर्ग कहलाता है जैसलमेर का किला, जालोर का किला, करौली का किला या भटनेर का किला? ये रहेंगे आपके ऑप्शन। सुवर्णगिरी दुर्ग कहलाता है। नीचे दिए गए किलों में से कौन सा किला सुवर्णगिरी दुर्ग कहलाता है? तो राइट आंसर आप होगा आपका बी ऑप्शन, जालोर का किला। जालोर के किले को सुवर्णगिरी दुर्ग भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ग्यारहवा क्वेश्चन है आपका, तिमनगढ़ का दुर्ग है किस जिले में स्थित है? करौली, भरतपुर, अलवर या धौलपुर? तिमनगढ़ का दुर्ग किस जिले में स्थित है?
राइट आंसर देखो इसका क्या होगा, ए ऑप्शन तिमनगढ़ का दुर्ग किस जिले में स्थित है? करौली जिले में। करौली जिले में आपका तिमनगढ़ का दुर्ग स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन बारहवां देखते हैं। कोसवर्धनगढ़ किले का प्रचलित नाम है। कोसवर्धनगढ़ किले का प्रचलित नाम मैगजीन दुर्ग, तारागढ़, चौमुहागढ़ या शेरगढ़। इन ऑप्शनों में से देखिए कोसवर्धनगढ़ किस किले का प्रचलित नाम है? राइट आंसर आपका होगा डी ऑप्शन शेरगढ़। शेरगढ़ कोसवर्धनगढ़ किले का प्रचलित नाम है। Right answer Shergarh. Next question देखो तेरहवा, कोटा में चंबल नदी के तट पर स्थित ऐतिहासिक महल जिसे राज्य सरकार पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित कर रही है। ऑप्शन है बनेड़ा महल, सुख महल, छतर विलास महल या अभेड़ा महल। इन ऑप्शनों में से देखिए कोटा में चंबल नदी के तट पर स्थित ऐतिहासिक महल जिसे राज्य सरकार पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित कर रही है, तो कौन सा महल है वो? राइट आंसर आपका होगा डी ऑप्शन अभेड़ा महल। याद रखें कोटा में चंबल नदी के तट पर स्थित अभेड़ा महल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चौदहवा, तना पीर की दरगाह किस जिले में स्थित है? सिरोही, अजमेर, जोधपुर, नागौर। तना पीर की दरगाह किस जिले में स्थित है? राइट आंसर आपका होगा सी ऑप्शन जोधपुर। जोधपुर में तना पीर की दरगाह स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो पंद्रहवा। पंद्रहवा क्वेश्चन है आपका, राजस्थान का दूसरा बड़ा उर्स किस दरगाह में भरता है? नारायण पीर की दरगाह में, मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में, हमीदुद्दीन नागौरी की दरगाह में या मीठे शाह की दरगाह में? राजस्थान का दूसरा बड़ा उर्स किस दरगाह में भरता है? राइट आंसर आपका होगा सी ऑप्शन हमीदुद्दीन नागौरी की दरगाह में राजस्थान का दूसरा बड़ा उर्स भरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो सोलहवा। सोलहवा क्वेश्चन है आपका, वह दरगाह जहां पर दाऊदी बोहरा समुदाय का उर्स भरता है। फखरुद्दीन की दरगाह, मलिका शाह पीर की दरगाह, सैफुद्दीन बहाव की दरगाह, कमरुद्दीन चिश्ती की दरगाह। वह दरगाह जहां पर दाऊदी बोहरा समुदाय का उर्स भरता है।
तो राइट आंसर देखिए मित्रों क्या होगा इसका। राइट आंसर है इसका ए ऑप्शन, फखरुद्दीन की दरगाह। फखरुद्दीन की दरगाह जहाँ पर दाऊदी बोहरा समुदाय का उर्स भरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो सत्रहवा। सत्रहवा क्वेश्चन दे रखा है आपका, उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाक युद्ध में शहीद रेल कर्मचारियों का स्मारक किस जिले में स्थित है? जैसलमेर, गडरा रोड, बाड़मेर, बीकानेर या गंगानगर? उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाक युद्ध में शहीद रेल कर्मचारियों का स्मारक किस जिले में स्थित है? तो देखिए नीचे दिए गए ऑप्शन में से क्या होगा राइट। राइट आंसर आपका होगा बी ऑप्शन, गडरा रोड, बाड़मेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारहवा, मंडन किस दुर्ग का शिल्पी था? जालोर दुर्ग, कुंभलगढ़ दुर्ग, चित्तौड़गढ़ दुर्ग या रणथंभौर दुर्ग? मंडन किस दुर्ग का शिल्पी था? राइट आंसर आपका होगा बी ऑप्शन, कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी मंडन था। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीसवां देखो, मेहरानगढ़ दुर्ग में स्थित चामुंडा माता के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? मेहरानगढ़ दुर्ग में स्थित चामुंडा माता के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तख्त सिंह ने, अजीत सिंह ने, राव जोधा ने या राव बीका ने? राइट आंसर आपका होगा सी ऑप्शन, राव जोधा ने। मेहरानगढ़ दुर्ग में स्थित चामुंडा माता के मंदिर का निर्माण राव जोधा ने करवाया था। लास्ट क्वेश्चन आज का बीसवां क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस किले को यूनेस्को ने अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस प्रदान किया? तारागढ़ दुर्ग, मेहरानगढ़ दुर्ग, सोनार का किला या नागौर का किला? हाल ही में किस किले को यूनेस्को ने अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस प्रदान किया? राइट आंसर होगा आपका डी ऑप्शन, नागौर का किला। तो यूनेस्को ने अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस नागौर के किले को प्रदान किया है। तो ये थे मित्रों आज के बीस क्वेश्चन जो दुर्ग और महल से संबंधित हैं। तो ध्यान से आपने देखा होगा या देख लेंगे वीडियो को अच्छे से। बहुत धीरे धीरे बता रहा हूँ, जल्दबाजी करूँगा तो फिर आपको वीडियो रोकना पड़ेगा, इसलिए आराम से देखें वीडियो को। अच्छे स्तर के क्वेश्चन हैं। इसी प्रकार से लगातार राजस्थान Gk के वीडियो बनाते रहेंगे अपन और आप देखते रहिए, जिससे आगामी प्रतियोगिता में आपको अच्छी सफलता मिल सके। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए Jai hind jai Bharat.